थ्री हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स जो इंडियन रुपीस में होते हैं ढाई करोड़। और ये dana white ने अनाउंस किया कि वो थ्री हंड्रेड थाउजेंड देने वाला है एज अ FIGHT BONUS, जो टू बी ऑनेस्ट एक बहुत ही बड़ी चीज है, क्योंकि I don't think so कि आज तक सेवेंटी थाउजेंड या फिर सेवेंटी फाइव थाउजेंड से ज्यादा FIGHT BONUS मिला हो। बट इस बार जिन भी फाइटर्स को FIGHT BONUS मिलेगा उनको मिलने वाला है थ्री हंड्रेड के बोनस। तो ये गारंटी लगा लो कि जितनी भी फाइट्स होने वाली है उन सब में अब डबल वायलेंस होगा, जहां पर हर एक फाइटर चाहेगा कि वो फाइट को जल्दी फिनिश करे ताकि वो not only अपना शो मनी और विन मनी ले, बट ऑल्सो इसी के साथ उसे थ्री हंड्रेड के बोनस भी मिले, जो टू बी ऑनेस्ट जब मैंने Press Conference में सुना तो मैं बहुत ही ज्यादा खुश हो गया था। तो इस वीडियो में बात करेंगे UFC 300 की Press Conference में जो भी मेन चीजें हुई उन सब के बारे में। बट इसी के साथ इस वीडियो में मैं ये भी एड्रेस करना चाहता हूं कि ये Press Conference जितनी बड़ी थी उससे डबल बिग बन सकती थी, बट हमेशा की तरह यहां पर भी एमएमए रिपोर्टर्स ने फकअप किया है, तो उसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। अब इस Press Conference में सारे छब्बीस फाइटर्स जो UFC 300 के कार्ड में फाइट कर रहे हैं वो सारे प्रेजेंट थे, जहां पर मुझे लगा जैसे नॉर्मल Press Conference स्टार्ट होती है जिधर टर्न बाय टर्न फाइटर्स के नाम लिए जाते हैं फिर वो स्टेज में आते हैं, वैसा सेम होगा। बट ये Press Conference नॉर्मल नहीं थी, जहां पर जब भी Press Conference स्टार्ट होती है तो हमें दिखता है UFC 300 का एक बहुत बड़ा पोस्टर और फिर एकदम से वो पोस्टर डाउन होता है जहां पर हमें सारे फाइटर्स दिखते हैं बैठे हुए, और ये देखना काफी अमेजिंग था एंड ऑडियंस को भी ये चीज काफी अच्छी लगी। अब ये Press Conference थोड़ी सी लंबी चली है, बट क्योंकि यहाँ पर छब्बीस फाइटर्स थे तो ऑलमोस्ट हर किसी से एक या फिर दो क्वेश्चन से ज्यादा नहीं पूछे गए। But for some reason Kayla Harrison से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए, वेयरएज जिम मिलर से भी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए, जो बाय the way वो डिजर्व करता है। बट उनके अलावा अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट हर किसी से एक या फिर दो क्वेश्चंस ही पूछे गए। तो इसीलिए मुझे पहले से ही पता था कि ये Press Conference में ज्यादा ट्रैश टॉक या फिर ये वैसी Press Conference नहीं होने वाली है जहां पर हमें ज्यादा फाइटर्स दिखेंगे एंटरटेन करते हुए। तो इस Press Conference में अगर सारे फाइटर्स को देखें तो काफी फाइटर्स को ऑडियंस से चीयर्स मिली हैं, but fighters like Arman Tsarukyan, Aleksandar Rakic या फिर सदीक यूसेफ हो गया, इन तीनों फाइटर्स को ऑडियंस ने बू किया। वेयरएज अगर Bo Nickal की बात करें तो पता नहीं क्यों अंदर से खुशी आई जब Bo Nickal को ऑडियंस ने बू किया। कोडी ब्रंडेज की तो हम बात भी नहीं करेंगे क्योंकि ऑडियंस तक भी इस फाइटर को नहीं जानती थी। तो बेसिकली कोडी ब्रंडेज एक नॉन एग्जिस्टिंग फाइटर था इस पूरी Press Conference में। ऑल्सो इधर मैं एक और चीज पॉइंट आउट करना चाहता हूं कि क्या किसी ने नोटिस किया कि केला हैरिसन कितनी ज्यादा मस्कुलर लग रही थी? मैं तो ये देखकर कंप्लीटली शॉक हो गया था क्योंकि अब केला हैरिसन 135 पाउंड्स तक कट कर रही है तो वो बहुत ज्यादा श्रेडेड लग रही थी, उसकी वेन्स पॉप आउट हो रही हैं। और I don't know about you guys but I do think कि केला हैरिसन का भी ड्रग टेस्ट होना चाहिए। अब एंड में jamahal hill और Alex Pereira की बात को हटा दें तो इस पूरी Press Conference में जरा भी ट्रैश टॉक नहीं हुई है। I mean reporters ने क्वेश्चन ही इतने बेसिक और इतने ज्यादा नॉन रेलिवेंट क्वेश्चन पूछे कि फाइटर्स के पास भी कोई ऑप्शन नहीं बचता है, तो वो बेसिक से क्वेश्चंस का बेसिक ही आंसर देते हैं। बट यहां पर मेरी ओपिनियन में सारे फाइटर्स को चाहिए कि वो जो एमएमए जंकी का रिपोर्टर है उसे thanks करें। और मेरी तो ये ओपिनियन है कि जिन भी फाइटर्स को बोनस मिलने वाला है थ्री हंड्रेड थाउजेंड का, उन्हें चाहिए कि वो हर कोई एटलीस्ट टेन थाउजेंड डॉलर्स उस रिपोर्टर को दें, क्योंकि अगर उस रिपोर्टर ने ये क्वेश्चन नहीं पूछा होता तो जो dana white ने थ्री हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स की अनाउंसमेंट की है वो सिर्फ रहते फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स। तो अब उसी मोमेंट की बात कर लेते हैं जहां पर ये रिपोर्टर dana white से क्वेश्चन पूछता है कि UFC 300 में मार्क कोलमैन भी रहने वाला है, जो UFC का लेजेंड हॉल ऑफ फेमर है और जो रिसेंटली मार्क कोलमैन के घर में फायर लगी थी और जिस वे से उसने अपनी लाइफ की केयर ना करते हुए सबको रेस्क्यू किया, उसने इवन ट्राई की अपने डॉग को भी रेस्क्यू करने की जो अनफॉर्चुनेटली नहीं बच पाया, बट मार्क कोलमैन ने अपनी लाइफ को लाइन में लगा दिया था। तो बेसिकली इस रिपोर्टर ने यह कहा कि मैक्स हॉलोवे और जस्टिन गेची दोनों फाइटर्स बोल चुके हैं कि कोई भी विनर हो वो दोनों चाहते हैं कि मार्क कोलमैन उस बेल्ट को उनके वेस्ट में रैप करवाए। तो इस बात के लिए dana white एग्री कर जाता है और उसके बाद जो ये रिपोर्टर फॉलो अप में क्वेश्चन पूछता है वो इस पूरी Press Conference की सबसे बड़ी हाईलाइट थी, क्योंकि यहां पर रिपोर्टर ये बोलता है कि जस्टिन गेची और मैक्स हॉलोवे ये दोनों फाइटर्स ये भी चाहते हैं कि जो नॉर्मल फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स मिलता है बोनस में वो इस कार्ड में चेंज हो जाए और बेसिकली थोड़ा सा ज्यादा हो जाए। तो इसके ऊपर बेसिकली dana white क्वेश्चन पूछता है कि वो कितना चाहते हैं कि मनी इंक्रीज हो जाए। तो बहुत सारे फाइटर्स पीछे से डिफरेंट नंबर्स बोलने लग पड़ते हैं, जहां पर जस्टिन गेची डिमांड करता है कि फिफ्टी थाउजेंड से हंड्रेड के हो जाए, वेयर jamahal हिल बोल रहा होता है कि ट्रिपल हो जाए यानी कि वन फिफ्टी के हो जाए। बट सबसे बड़ा दिमाग लगाता है मैक्स हॉलोवे, जहां पर मैक्स हॉलोवे चिल्ला के बोल रहा होता है थ्री हंड्रेड के हो जाए। ये चीज मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं की थी, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा मुझे लगा कि dana white बोलेगा कि FIGHT BONUS को डबल कर देते हैं यानी कि हंड्रेड के कर देते हैं, बट यहां पर dana white ने six times more fight bonus कर दिया है, जहां पर dana white ने अनाउंस किया कि हर FIGHT BONUS होगा थ्री हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स का। तो अगर नॉर्मली देखा जाए तो एक फाइट ऑफ द नाइट होती है जहां पर दोनों फाइटर्स को FIGHT BONUS मिलते हैं, वेयरएज इसके बाद परफॉर्मेंस ऑफ द नाइट होती है जहां पर यूजुअली तीन से चार फाइटर्स को परफॉर्मेंस ऑफ द नाइट मिलते हैं। तो बेसिकली इसका मतलब ये कि हर फाइटर को थ्री हंड्रेड के मिल रहे हैं, तो टोटल FIGHT BONUS के अकेले ही मिलने वाले वन पॉइंट टू मिलियन या फिर वन पॉइंट फाइव मिलियन डॉलर्स। दिल तो बहुत दुखा होगा dana white का, और इमेजिन करो dana white अपने ऑफिस में वापस जा रहा है और बेसिकली वहां पे रो रहा है कि ये उसने क्या कर दिया। But to be very honest big up for Dana White, क्योंकि ये चीज बहुत ही ज्यादा अमेजिंग थी। हर कोई ऑडियंस में चिल्लाने लग पड़ा डैना का नाम, और इससे फाइटर्स और फैंस के बीच में dana white की रिस्पेक्ट और भी ज्यादा बन जाती है। बट इसके बाद अगर फाइटर्स की बात करें तो जैसे मैंने पहले कहा हर किसी से वो वेस्ट ऑफ टाइम बेसिक ही क्वेश्चन पूछे गए, तो कोई भी ज्यादा बड़ी मूवमेंट है ही नहीं, अनलेस अगर end of the press conference की बात करें जहां पर एक रिपोर्टर ने jamahal हिल से काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा कि वो जो स्टोन फेस दिखने वाली बॉटल को कैरी कर रहा है वो बेसिकली है क्या। तो यहां पर jamahal हिल जो स्टोन फेस बॉटल दिखने वाली चीज को लेके आया था वो थोड़ा सा हम बोल सकते हैं कि रफ शेप में था, जहां पर स्टोन फेस की आईज में स्क्रैचेस लगे हुए हैं, नोज ब्लीड हो रहा है, और jamahal हिल ये कहता है कि जो इसकी कंडीशन है वो बेसिकली फाइट में alex pereira की होने वाली है।
I never thought कि जमाल हिल थोड़ी सी ट्रैश टॉकिंग करेगा, क्योंकि रिसेंटली ही जो एम्बेडेड सीरीज है वहां पर तो जमाल हिल पूरा बड़ी बड़ी था alex pereira के साथ, उसने एलेक्स का सिग्नेचर भी लिया, उसके साथ हैंड भी शेक किया। तो इस Press Conference में मुझे नहीं लगा था कि जमाल हिल थोड़ी सी ट्रैश टॉकिंग करेगा, बट यहां पर जमाल हिल उस बॉटल को लिफ्ट करता है जो ऐसा लगता है कि वो alex pereira के हेड को लिफ्ट कर रहा है और ये चीज देखकर ऑडियंस भी बू कर रही थी। और अगर alex pereira की बात करें तो यहां पर alex pereira इसका रिप्लाई देता है कि वो उनकी फाइट में जमाल हिल को ये एग्जैक्ट मोमेंट याद दिलवाने वाला है। इसका बेसिकली जमाल हिल ने रिप्लाई दिया कि वो जरा भी फक नहीं देता कि alex pereira क्या करने वाला है। अब बाकी फाइटर्स के बारे में क्या ही बात करें, आई मीन अगर चार्ल्स Oliveira को देखें तो उससे ऑडियंस को बहुत ज्यादा चीज मिली, वेरस अगर अरमान सुरुकिन की बात करें तो अरमान सुरुकिन को लोग बहुत ज्यादा बू कर रहे थे and I think Arman Tsarukyan का थोड़ा सा इफेक्ट भी हुआ, क्योंकि जब भी अरमान सुरुकिन बिग स्क्रीन में आ रहा था तो लोग उसे बहुत ज्यादा बू कर रहे थे और जो भी अरमान सुरुकिन बोल रहा था उसे थोड़ा सा रुकना पड़ रहा था, उसे ये सब चीजें एक्नॉलेज करने पड़ रही थी और फिर ही वो अपनी बात को फिनिश कर पा रहा था। Bo Nickal को भी बू किया गया और ये चीज Bo Nickal को भी पता लगी थी, जहां पर Bo Nickal ने ये खुद ही बोल दिया कि लोग थोड़े से अपसेट हैं उसकी इस कार्ड में पोजीशन को लेकर। जिम मिलर की बात करें तो उससे काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, जहां पर जिम मिलर से पूछा जाता है कि उसने UFC 100 में फाइट की और वो उस फाइट को विन किया, उसने 200 में भी फाइट की, वहां पर भी वो जीत गया, अब वो 300 में भी फाइट करने वाला है और क्या उसने सोचा है कि वो UFC 400 में भी फाइट करेगा। इसका बेसिकली जिम मिलर ने एक फनी रिप्लाई दिया, जहां पर जिम मिलर ने यह कहा कि अगर FIGHT BONUS 400 के का होता है तो वो डेफिनेटली UFC 400 में भी फाइट कर लेगा। बट जैसे मैंने स्टार्टिंग में कह दिया था कि ये Press Conference बहुत बड़ी बन सकती थी, क्योंकि यहां पर जो फाइटर्स अवेलेबल थे उनके पास काफी ज्यादा पोटेंशियल था कि वो इस Press Conference में पूरी ऑडियंस को प्रॉपर वे से एंटरटेन करें। और मेरी ओपिनियन में एमएमए रिपोर्टर्स ने सब कुछ फकअप कर दिया बेसिक से क्वेश्चंस पूछकर, जो ऐसे क्वेश्चंस थे जिनका आंसर हमें पहले ही पता था कि क्या रहने वाला है। इस कार्ड में हमारे पास कोडी गार्ब्रेंट था, जिसको थोड़ा सा भी अगर राइल्ड अप किया जाए तो कोडी गार्ब्रेंट बहुत ज्यादा वोकल हो जाता है। बट यहां पर रिपोर्टर क्या पूछता है कि वो कितना ज्यादा एक्साइटेड है डेविसन फिगरेडो के साथ फाइट करने के लिए। I mean यहां पर मुझे ये नहीं समझ आता कि रिपोर्टर ने क्या एक्सपेक्ट किया था। क्या कोडी गार्ब्रेंट ये बोलता कि वो जरा भी एक्साइटेड नहीं है, वो बेसिकली नहीं चाहता फाइट करना? Obviously not. वो अगर इस फाइट के लिए एक्साइटेड भी नहीं होता, वो स्टिल यही बोलता कि वो काफी ज्यादा एक्साइटेड है फाइट करने के लिए। रेनाटो मोइकानो की ही बात कर लें तो वो फैन फेवरेट इसीलिए बना है क्योंकि ब्रोकन इंग्लिश के बाद भी उसके पास एबिलिटी है काफी अच्छे से माइक में बोलने की। बट यहां पर मोइकानो से सिर्फ एक बेसिक क्वेश्चन पूछा गया और फिर पूरी Press Conference में मोइकानो से कोई भी क्वेश्चन पूछा ही नहीं गया। ब्रो, जिसने मीडिया Press Conference देखी है उन्हें यह पता होगा कि अलेक्जेंडर रैकिच ने बहुत ज्यादा ट्रैश टॉक की है jiri prochazka के साथ, जहां पर उसने यिरी को फेक समुराई बोला और बेसिकली ये बोला कि उसने सिर्फ एक बुक को रीड किया है और वो अपने आप को अब समुराई बोलता है। पता नहीं क्यों किसी भी रिपोर्टर ने ये सेम क्वेश्चन अलेक्जेंडर से फिर से नहीं पूछा, जहां पर इस बार फाइटर्स ऑडियंस के सामने बैठे हैं, लाखों लोग इस Press Conference को लाइव देख रहे हैं। तो अगर रिपोर्टर ने ये पूछ लिया होता कि क्या अलेक्जेंडर रैकिच का स्टिल मानना है कि jiri prochazka एक फेक समुराई है और फिर अलेक्जेंडर रैकिच जो भी रिप्लाई देता उसके बाद वो jiri prochazka के ऊपर जा सकते थे कि jiri prochazka के इसके बारे में क्या सोचना है कि अलेक्जेंडर रैकिच ने उसे फेक समुराई बोला है। इजीली इन दोनों के बीच में ट्रैश टॉक हो सकती थी, जिसकी वजह से ये Press Conference बेटर हो जाती। बट अलेक्जेंडर से क्या क्वेश्चन पूछा गया कि क्या वो रेडी है विन करने के लिए? आई I mean mean, यहाँ पर रिपोर्टर ने क्या सोचा होगा? अलेक्जेंडर रैकिच बोलेगा कि ना भाई, वो तो रेडी नहीं है विन करने के लिए, वो तो दो सालों के बाद कमबैक कर रहा है ताकि वो इस फाइट को हार जाए। इसके बाद अगर केला हैरिसन की बात करें तो I think केला हैरिसन से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए, बट उनमें से एक भी क्वेश्चन अच्छा नहीं था। केला हैरिसन से बेसिकली पूछा जाता है कि लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं उसकी फाइटिंग से। आई I mean mean, ये क्वेश्चन इतना इरेलीवेंट क्वेश्चन है कि इवन केला हैरिसन ने भी बोल दिया कि उसे नहीं पता मे बी क्या ऑडियंस ने एल्बोस को देखा है लैंड होते हुए, अगर नहीं देखा है तो वो इस फाइट में ऑडियंस को शो करने वाली है कि वो कैसे एल्बोस को थ्रो करेगी। इजीली केला हैरिसन से पूछा जा सकता था कि उसके रडार में कौन कौन से फाइटर्स हैं। रेकेल पेनिंगटन जो इस डिवीजन के चैंपियन है, उसने बेसिकली केला हैरिसन के बारे में कुछ बोला भी था कि वो केला हैरिसन से जरा भी नहीं डरती, तो इसके बारे में केला हैरिसन के क्या व्यूज हैं। इंस्टेंटली हम देख सकते हैं कि क्वेश्चन कितना ज्यादा बेटर हो गया और डेफिनेटली फिर इसका आंसर भी बेटर होता। इंडिया में बैठकर मुझे इतनी ज्यादा चीजें पता है कि कौन से फाइटर ने किसके बारे में कुछ कहा है, Press Conference में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बट ये एमएमए रिपोर्टर्स जो पैसे ही इससे अर्न करते हैं, जिनकी बेसिकली प्राइमरी जॉब है ये, उनको सब कुछ पता है कि फाइटर्स के बीच में क्या चल रहा है, बट स्टिल पता नहीं वो क्या सोचकर क्वेश्चन फ्रेम करते हैं। आई I mean mean, इनके क्वेश्चंस इतने बेसिक होते हैं कि जब वो क्वेश्चन राइट डाउन कर रहे होंगे तभी उनको पता होगा कि इसका आंसर क्या रहने वाला है। Charles Oliveira और अरमान त्सारुक्यान की बात करें तो इजीली Charles Oliveira से यह पूछा जा सकता था कि अरमान त्सारुक्यान ने कहा है कि ऑडियंस ये चाहती है कि वो फाइट करे इस्लाम महाचेव के साथ, क्योंकि जो Charles Oliveira ने इस्लाम महाचेव के साथ फाइट की थी वहां पर Charles Oliveira बहुत इजीली बीट हो गया था, तो इसका Charles Oliveira अरमान त्सारुक्यान को क्या रिप्लाई देना चाहता है। ये कोई इतना बड़ा क्वेश्चन भी नहीं है, ये जस्ट अभी फ्लो फ्लो में मेरे मुंह से निकला है, बट स्टिल जो एमएमए रिपोर्टर्स ने क्वेश्चंस पूछे हैं उनसे ये वाला क्वेश्चन काफी बेटर है, क्योंकि यहां पर हमें एक गारंटी मिल जाती है कि Charles Oliveira अरमान त्सारुक्यान के बारे में डेफिनेटली कुछ बड़ा बोलेगा जिसका अरमान त्सारुक्यान भी फिर रिप्लाई देगा। जब पहली बार holly होम और केला हैरिसन के फाइट बुक के अपडेट आए थे तो वहां पर holly होम ने यह बोला था कि वो केला हैरिसन से फाइट नहीं करेगी अगर केला हैरिसन ने प्रॉपर वे से वेट को कट नहीं किया और वो 135 पाउंड्स नहीं बना पाई। इसके बारे में भी केला हैरिसन और holly होम से क्वेश्चन पूछा जा सकता, जहां पर I am pretty sure जो उनके आंसर्स होते वो डेफिनेटली ज्यादा बेटर होते। बीएमएफ फाइट की बात करें तो जस्टिन गेची ने भी रिसेंटली एक बहुत बड़ी बात बोली थी, जहां पर जस्टिन गेची ने कहा था कि वो मैक्स हॉलोवे का हाल टोनी फर्गसन की तरह करने वाला है, जहां पर वो मैक्स हॉलोवे के आर्म को ब्रेक कर सकता है, वो उसे इतना बीट डाउन कर सकता है कि मैक्स हॉलोवे चल भी ना पाए, और वो ऐसे विन करना ज्यादा लाइक करता है as compare to one punch से नॉकआउट करना।
तो इस Press Conference में ये सब चीजें मैक्स हॉलोवे से पूछी जा सकती थी कि इसमें उसका क्या रिप्लाई है, but instead of this Max Holloway से एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है जिसका फिर मैक्स हॉलोवे के पास रिप्लाई ही नहीं बचता है, रैदर देन सेइंग कि सैटरडे को ही पता लगेगा कि उनकी फाइट में क्या होता है। ब्रो अगर मेन इवेंट को ही ले लें तो सब जानते हैं Alex Pereira और इजराइल अदेसान्या की राइवलरी को, और रिसेंटली jamahal हिल ने इजराइल अदेसान्या के साथ फेस टाइम किया था, तो इसके बारे में भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते थे कि वो इसके बारे में क्या सोचता है कि jamahal हिल और इजराइल अदेसान्या बात कर रहे हैं और क्या उसे ये लगता है कि इजराइल अदेसान्या jamahal हिल को हेल्प कर सकता है। ऑल्सो इजराइल अदेसान्या ने अपनी प्रिडिक्शन वीडियो में पिक किया है jamahal Hill to win by knockout, तो ये भी पूछा जा सकता था कि इसके बारे में Alex Pereira का क्या कहना है। मैं 100% गारंटी से बोल सकता हूं कि Alex Pereira यहां पर इजराइल अदेसान्या के बारे में कुछ ना कुछ तो जरूर से बोलता, या इवन jamahal हिल और इजराइल अदेसान्या दोनों के ही बारे में कलेक्टिवली कुछ बोलता, जिसका फिर jamahal हिल भी रिप्लाई देता और फिर दोनों के बीच में और भी ज्यादा आर्ग्यूमेंट हो सकती थी। I know कि काफी लोग ये सोच रहे होंगे कि मैं तो बेसिकली बोल रहा हूं कि रिपोर्टर को चाहिए कि वो थोड़ी सी आग लगाए, फाइटर्स को थोड़ा सा हीट अप करे ताकि फाइटर्स एक दूसरे के साथ ट्रैश टॉक करें। तो बिल्कुल करेक्ट, यही मैं चाहता हूं कि रिपोर्टर्स फाइटर्स से थोड़े से टफ क्वेश्चंस पूछें जिनका फिर फाइटर्स बेसिक्स आंसर ना दे पाए, बल्कि उन्हें थोड़ा और ज्यादा बोलना पड़े, थोड़ी सी ट्रैश टॉक हो, ज्यादा Press Conference के ऊपर आइस जाए, फैंस प्रॉपर वे से एंटरटेन हो। और मुझे तो यही लगता है कि Press Conference होती ही इसलिए ताकि फाइट से पहले फैंस को काइंड ऑफ एक प्रीव्यू मिल सके कि फाइट में क्या होने वाला है, कौन से फाइटर्स की एक दूसरे के साथ नहीं बनती है, कौन से फाइटर्स ट्रैश टॉक कर रहे हैं, ताकि फिर जब फाइट का टाइम हो तो दोनों के बीच में जो फाइट हो वो और भी ज्यादा एंटरटेनिंग लगे। ऑल्सो मेरी ओपिनियन में Press Conference एक ऐसा मीडियम है जो तुम बोल सकते हो कि लास्ट मीडियम है जहां पर Press Conference अगर एंटरटेनिंग रहती है तो बहुत सारे लोग और भी ज्यादा पेपर व्यूज को बाय करेंगे। वेयरएज अगर Press Conference ही थोड़ी सी बेसिक रहती है, बिल्कुल बोरिंग रहती है, तो काफी लोग जिन्होंने सोचा भी होगा कि वो पेपर व्यू को बाय करेंगे वो भी पेपर व्यू को बाय फिर नहीं करेंगे। मेरे ओपिनियन में ये फाइटर्स के लिए एक बहुत बड़ी स्टेज होती है जहां पर मुझे लगता है ये एक ब्रेक और मेक सिचुएशन होती है कि अगर फाइटर अपनी ट्रैश टॉक होगी या फिर जिस वे से वो बातें कर रहा है उससे अगर वो फैंस को एंटरटेन कर जाए तो फिर वो काइंड ऑफ फैन फेवरेट बन जाता है, उसकी फैन फॉलोइंग बढ़ेगी और उसके बाद अगर वो फाइट को विन कर जाए तो उससे फिर उसको बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि Press Conference एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म होता है, स्पेशली अगर बात करें UFC 300 जैसे बहुत बड़े Press Conference की। तो इसीलिए मेरी ओपिनियन में फाइटर्स को भी चाहिए थोड़ा सा कि वो ज्यादा एंटरटेनिंग आंसर्स दें, बट मेनली यहां पर एमएमए रिपोर्टर्स को चाहिए कि वो बेटर क्वेश्चंस को पुट करें। So that's it for today guys, आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।